नमस्कार, जागरण न्यू मीडिया की mera power vote नॉलेज सीरीज में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं स्मृति रस्तोगी। लोकसभा चुनाव को देखते हुए मतदाताओं को जागरूक करने के मकसद से जागरण न्यू मीडिया ने ये पहल की है। इसमें हमारे जीवन से जुड़े पांच बुनियादी विषयों इकोनॉमी, सेहत, शिक्षा, इंफ्रास्ट्रक्चर और सुरक्षा पर चर्चा की जा रही है। इसका मकसद आपको एम्पावर करना है। इस नॉलेज सीरीज में आज बात देश में सुरक्षा की होगी और मेरे साथ यहाँ पर दो खास मेहमान हैं। लेफ्टिनेंट कर्नल अमरदीप त्यागी जी मेरे साथ हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, thank you.
और ऑनलाइन हमारे साथ जुड़ रहे हैं लेफ्टिनेंट कर्नल जेएस सोढ़ी जी। सोढ़ी साहब, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। चलिए फिलहाल शुरुआत करते हैं अर्बन इंडिया और राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर। किस तरह से राष्ट्रीय सुरक्षा हमारी अर्बन पॉपुलेशन को इम्पैक्ट कर रही है, अर्बन इंडिया किस तरह से अपने आप को बीते इतने दशकों में खासकर डिफेंस सेक्टर को लेकर के कितना सशक्त महसूस कर रही है, इस पर इस विषय पर चर्चा करेंगे। शुरुआत त्यागी जी आपसे ही करूंगी। अब शहरी इलाकों में एक चीज़ जो बहुत कॉमन देखी गई है कि तस्करी और इसके साथ साथ ड्रग्स का जो मेनेस है, हथियारों की तस्करी, खासकर ये जो बॉर्डर एरियाज हैं, मकसद ही यही है कि युवाओं को टारगेट किया जाए।
बिल्कुल।
बहुत बड़ी चुनौती है और इसका जो ड्रग्स इशू, ये जो ड्रग्स मेनेस है और ये स्मगलिंग का जो पूरा इशू है, इसमें सबसे बड़ा एक जो बर्निंग एक जो स्टेट है वो है पंजाब की। इस पूरे विषय को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, भारत जो है दो जो ड्रग्स के मेन सप्लायर्स हैं उनके बीच में फंसा हुआ है।
हम्म।
बेसिकली एक तो you can say that you can say golden triangle you call it, जिसमें Myanmar and Thailand and South East Asian countries हैं, एंड जो आपके नॉर्थ में है, नॉर्थ वेस्ट में है Pakistan and Afghanistan. They are the two major you can say supplier of drugs and you can say weapons to India. अब देखिए, जो भी दुश्मन कंट्रीज़ हैं या जो हमारे कॉम्पिटिटर्स हैं, उनका बेसिक टारगेट है कि कैसे ना कैसे करके जो भारत का जो यूथ है उसको कैसे कमज़ोर किया जाए, क्योंकि यूथ कमज़ोर होगा तो देश कमज़ोर होगा, देश कमज़ोर होगा तो उनकी जो you can say power है या जो उनका एग्जिस्टेंस है वो हमसे ऊपर जाएगा। तो for that reason they are trying different different ways and means to supply drugs and weapons. Like you must have seen in Punjab and Rajasthan जो बॉर्डर एरियाज हैं। देखिए, हमारी जो आर्म फोर्सेस हैं, चाहे उसमें बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स हो या दूसरे जो लाइन ऑफ कंट्रोल पे आर्म फोर्सेस हैं, उनका डिप्लॉयमेंट है। They are trying their best, but क्या होता है कि जो दुश्मन है वो भी नए नए तरीके खोजता है। जैसे आजकल ड्रोन्स के द्वारा जो ड्रग्स का ड्रॉपिंग हो रहा है। अभी रिसेंटली राजस्थान के I think Barmer sector में एक ड्रोन को गिराया गया बीएसएफ के द्वारा। उसके अलावा टनल्स बना के या मतलब every time they will try different ways and means. But beside that ठीक है, उसको हम कंट्रोल करेंगे जितना भी हो सकेगा, लेकिन फिर भी यू कैन नॉट से कि it can be controlled hundred percent. It will definitely come to cities and you can say the जो बच्चों को जो जिनको टारगेट कर रहा है उनको uh, उनके पास पहुंच जाएगा। बेसिकली जो हमारी लॉ एंड ऑर्डर एजेंसीज हैं, जो हमारी पुलिस है, जो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, उनको थोड़ा सा और जागरूक होने की आवश्यकता है। मैं पर्सनली जानता हूँ कि लाइक शहरों में आपको जो पान शॉप्स हैं वहाँ पे आपको जॉइंट्स एंड दूसरे drugs and it is very easily available, specially where their schools and colleges are there. तो हमारी पुलिस को मालूम भी होता है और नहीं भी मालूम होता है। दो एंटी नारकोटिक्स जो हमारी टीम्स हैं वो बहुत ज़्यादा इस पर एक्टिव हैं, बट स्टिल लोकल पुलिस को बहुत ज़्यादा एक्टिव होने की ज़रूरत है। और उसमें बेसिकली हमें करप्शन कंट्रोल करने की ज़रूरत है, क्योंकि जो इनका ड्रग्स का बिजनेस है उससे lot of money is being pumped in into that, and उसमें आप you can say by bribing and by doing all corruption, तो वो पुलिस उनको उस तरह से चेक नहीं कर पा रही है। उसके अलावा जब ये एडिक्शन में आ जाता है जो बच्चा या कोई भी एक्स वाई जेड, उसको हमें एक तरह से ना टैबू टाइप से हो जाता है एंड वी उसको हम थोड़ा सा एलिनेट कर देते हैं सोसाइटी से, जबकि हमको उसको देखना चाहिए एज ए डिजीज़ एंड उसको प्रॉपर ट्रीटमेंट मिले तो हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं। अदरवाइज इट बिकम्स कि उसको थोड़ा सा यू कैन से वो सोसाइटी से या you can say main stream से आउट चला जाता है। तो वो सब यदि हम कंट्रोल करें तो it can be control, though it's a big problem because it's a big business for the जो ड्रग पेडलर्स हैं प्लस जो उसके बड़े बड़े माफिया हैं, इट्स ए बिग बिजनेस, मोटा पैसा है, तो उसमें हमें अपना जो करप्शन है उसको कंट्रोल करने की आवश्यकता है।
हम्म। इजी मैनिपुलेशन, ये कहना ठीक रहेगा त्यागी सर कि इजी मैनिपुलेशन जो हो रहा है देश में यंगस्टर्स का, उसके मीन्स कहीं कई हैं, वो जो मैनिपुलेट करने के जो मीन्स हैं वो कई अनेक हैं, लेकिन ऐसे में जो स्ट्रिंजेंट मेजर्स हैं उनको टाइम एंड अगेन रीचेक करते रहना पड़ेगा और उन मेजर्स को भी इवॉल्व करने की सख्त ज़रूरत है।
या बिल्कुल एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली एंड यदि आप किसी को लाइक वो छूट जाते हैं बहुत जल्दी, हमारा जो you can say judiciary system है that is also very you can say loose मैं कहूँगा, या उसको इजीली उनको लाइक बेल मिल जाएगा, एक्विटल मिल जाएगा। We should be very strict on these issues, like drugs issues में मतलब दे शुड बी, मैं तो कहूँगा they should be hang because they are the real traitors of the country.
right.
वाकई में, क्योंकि युवा देश की एक दूरदर्शिता से अगर देखा जाए कि युवा इस देश की उम्मीद हैं और उस उम्मीद को और एम्पावर करने की ज़रूरत है।
एब्सोल्युटली।
ऐसे में ये जो विषय हैं ये बहुत ही ज़्यादा माइंड बॉगलिंग है, उसके साथ साथ उनका टाइम एंड अगेन सही तरीके से एड्रेस करना वो बहुत ज़रूरी है। सोढ़ी सर, आप पर आऊँगी मैं। रोहिंग्या रिफ्यूजीज़ का जो क्राइसिस है इस वक्त, जो ये रोहिंग्या रिफ्यूजीज़ का जो पूरा इशू है, देश में घुसपैठ करके जिस तरह से एक जगह बना ली है अपने लिए, एक कितना बड़ा, पहली बात है इसको खतरा हम देखते हैं देश के लिए। दूसरी बात कि कई ऐसी एंटी सोशल एक्टिविटीज़ में या इलीगल एक्टिविटीज़ में इनका हाथ रहता है, टाइम एंड अगेन ऐसे केसेस सामने आते हैं। किस तरीके से, पहली बात है कितनी बड़ी चुनौती है और उस चुनौती को एड्रेस करने के लिए क्या हमारे पास पुख्ता स्टेप्स होने चाहिए?
जय हिंद स्मृति जी, ये मेरा सौभाग्य कि मैं आपके चैनल पे हूँ, विख्यात को पैनलिस्ट के साथ हूँ। किसी भी देश के पास एक सीमित नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं जो कि उसका पहले कर्तव्य और दायित्व होता है कि वो अपने नागरिकों पे उनको लगाए और अपने नागरिकों को वो सहूलियत दे जो कि नागरिकों का हक है। जब किसी देश में दूसरे देश से रेफ्यूजीज आते हैं तो उस देश के ऊपर एक बहुत बड़ा भार पड़ता है और हम देख रहे हैं कि ये चीज हमारे देश में हो रही है। जब ये रोहिंग्या रेफ्यूजी चाहे म्यांमार से आ रहे हो चाहे बांग्लादेश से आ रहे हो, हमारे देश में आके हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो ऑलरेडी कम है और उसके ऊपर एक बहुत बड़ा दबाव आ जाता है। और जब ये रेफ्यूजीज यहाँ आते हैं तो उन्हें नौकरियाँ आसानी से मिलती नहीं है क्योंकि उनके पास कोई ऐसी वैलिडेशन कार्ड नहीं होता, आधार कार्ड नहीं होता, आइडेंटिटी कार्ड नहीं होता। तो उन्होंने वो अपना पेट भरने के लिए वो फिर क्राइम्स करते हैं, चोरी चकारी करते हैं और इससे हमारा क्राइम रेट भी बढ़ता है। तो इस चीज को कर्ब करने में सबसे पहले इंपॉर्टेंट है कि जो भी सरकार केंद्र में हो और शुरू से हो, मैं किसी एक सरकार को मैं पॉइंट नहीं करूँगा क्योंकि ये जो प्रॉब्लम है ये प्रॉब्लम पिछले 15-20 साल से नहीं है, ये काफी दशकों से प्रॉब्लम है और ये प्रॉब्लम का अब तक कोई सोल्यूशन नहीं निकला है। अगर मेरे को आंकड़ा अच्छी तरह याद है तो पिछले एक साल में सिर्फ 16 रोहिंग्या के रेफ्यूजीज को डिपोर्ट किया गया, पूरे साल में सिर्फ 16। तो ये जो आंकड़े हैं ये बहुत ये ये दिखाते हैं हमारा जो प्रोसेस है वो बहुत स्लो है। तो इस चीज को रोकने के लिए स्मृति जी सबसे पहले हमारे जो बॉर्डर फेंसिंग है उस पे जो चाहे बीएसएफ हो चाहे दूसरे सिक्योरिटी फोर्सेज हो, उनको इंश्योर करना पड़ेगा कि कोई इन्फिल्ट्रेशन ना हो, क्योंकि चाहे हम बांग्लादेश के साथ बॉर्डर देखें, चाहे हम पाकिस्तान के साथ, कहीं पे भी हमारे जो ये लाइव बॉर्डर्स हैं वहां पे हमारी बहुत अच्छी फेंसिंग है, क्योंकि मैंने ऐसे इलाकों में पोस्टिंग की है। मैं आपके दर्शकों को बताना चाहूंगा कि वो फेंसिंग एक नॉर्मल फेंसिंग नहीं है, वो फेंसिंग इतनी भारी भरकम फेंसिंग है कि उसे एक आदमी आराम से पार नहीं कर सकता है जब तक उसकी कोई अंदर से मदद ना करे। तो हमारा अगर कोई नागरिक इन रेफ्यूजीज की मदद कर रहा है इनके अंदर आने की, पैसे के लिए, किसी चीज के लिए भी, सबसे बड़ा जो हमारा देशद्रोही वो हमारा अपना नागरिक है। ये तो लोग हमारे देश में नहीं आएंगे, कहीं और जाएंगे, लेकिन वो वहीं जाएंगे जहां उन्हें आसानी से एंट्री मिलेगी। और हमारे कई ऐसे लोग हैं जो इन्हें एंट्री देते हैं और देश के साथ वो गद्दारी करते हैं, जिससे कि हमारे नेचुरल रिसोर्सेज पे एक बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है और हमारा क्राइम रेट भी बढ़ता है। दूसरी चीज जो बहुत जरूरी है कि हमें लेटेस्ट आधुनिक सर्वेलेंस टेक्निक्स लगानी होंगी इन फेंसिंग पे। आ, आज की तारीख में हमारे जो फेंसिंग है उसके ऊपर फिजिकल पेट्रोलिंग ज्यादा होती है, कई जगह पे कैमरे हैं, लेकिन अब टाइम कैमरे से भी बहुत आगे निकल चुका है। अब हमें बहुत हाईटेक इक्विपमेंट का इस्तेमाल करना पड़ेगा ताकि इसे real life time real live monitoring होए और किसी भी जगह पे जो घुसपैठियों की कोई ऐसी हरकत हो वहां पे तुरंत हमारी क्विक रिएक्शन टीम्स पहुंचे। तीसरी चीज मैं आपके दर्शकों को, जो कि युवा दर्शक हैं और पहली बार वोट करेंगे, मैं एक आग्रह करना चाहूंगा कि कोई भी पॉलिटिशियन जो कि ऐसी हरकत करे जो कि देश के साथ गद्दारी हो, चाहे वो रोहिंग्याओं के वो I card बनाए, उनके फर्जरी आधार कार्ड बनाए या उनके पैन कार्ड बनाए, और ऐसी अगर चीज सामने आती है तो वोटरों को दस बार ही सोचना चाहिए ऐसे आदमी को वोट देने से पहले, क्योंकि अगर इस आदमी ने एक भी रेफ्यूजी को अवैध तरीके से भारत के अंदर लेके आया है और उसके फर्जी डॉक्यूमेंट बनाए हैं, हम सोच सकते हैं कि वो अगर कल चुना गया और कोई भी लेवल पे, चाहे काउंसिल के लेवल पे, काउंसलर के लेवल पे, चाहे असेंबली, चाहे पार्लियामेंट के लेवल पे अगर ये आदमी सत्ता पे पहुंचा तो ये हमारे देश के लिए कितनी बड़ी दिक्कत कर सकता है। तो बहुत जरूरी हो जाता है जो भी युवा वोटर हैं, खास करके फर्स्ट टाइम वोटर, उन्हें जिस भी कैंडिडेट पे वो वोट करना चाहते हो उन्हें बहुत बारीकी से उसकी स्टडी करनी चाहिए, उसके बारे में बैकग्राउंड चेक करना चाहिए। आजकल सब कुछ इंटरनेट पे है, सब कुछ पब्लिक डोमेन में।
जी जी, अब वाकई में ये रिफ्यूजी क्राइसिस देश के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती है। ऐसे में एक और एक सिल्वर लाइनिंग की अगर मैं बात करूं डिफेंस सेक्टर में, आत्मनिर्भर भारत, त्यागी सर, आत्मनिर्भर भारत से न केवल एक डिफेंस सेक्टर को इम्पेटस मिला है, लेकिन इसके साथ साथ हम कई ऐसी चीज़ें हैं, डिफेंस इक्विपमेंट्स हैं, डिफेंस रिलेटेड ऐसे कई सारे प्रोडक्ट्स हैं जिनका हम जिनको हम एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं।
जी जी।
उसके साथ साथ खुद के अपने फाइटर जेट्स बनाने की बात हो रही है। ये जो पूरा मेक इन इंडिया का ये जो पूरा एवोल्यूशन हुआ है डिफेंस सेक्टर में, इसको आप किस तरह से आंकते हैं?
देखिए, <clears throat> it's not only in defence sector, Dependency in any sector is important. If we are self dependent in all the sectors, then definitely we'll progress and all the countries जो दूसरे देश हैं वो हमारी तरफ देखेंगे and then only we can export. Defense sector is very important because at the time of crisis these are the things which are not available easily from any other country और या जहाँ से हम लोग उनको import कर रहे हैं वहाँ से उनके like uh, uh, छोटे छोटे स्पेयर पार्ट्स या कोई भी छोटी सी रिक्वायरमेंट होगी फॉर that reason आपका जो मेजर uh, चाहे वेपनरी सिस्टम है चाहे वो एयरक्राफ्ट है वो होल्ड अप हो जाएगा। तो जब हम सेल्फ डिपेंडेंट होंगे then only we can you can say proudly say के that we are becoming विश्व गुरु या हम आगे बढ़ने की प्रोग्रेस की बात हम तभी कर सकते हैं जब हम सेल्फ डिपेंडेंट होंगे। और इस सेक्टर में uh, जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है they have done definitely yeoman service and उन्होंने इसको प्रमोट किया है। और uh, क्योंकि देखिए आप यदि हम uh, पिछले बैकग्राउंड में जाएं 1962 में जब हम चाइना के साथ हमारा जो लड़ाई हुआ था तो हमारे पास क्या था, हमारे पास इक्विपमेंट का शॉर्टेज था and that was the time कि हमें कोई सप्लाई करने वाला भी नहीं था। In fact in latest time like 99 में when Kargil was on, we were importing even coffins for our soldiers. तो मतलब इस तरह का क्राइसिस यदि हमारे देश में या कोई भी देश यदि इस तरह का फेस करेगा तो डेफिनेटली उनकी प्रोग्रेस नहीं होने वाली, या प्रोग्रेस होगी भी तो they will be dependent on others and for that they have to pay much much more amount and you can say कि उनकी जो यदि कहीं क्राइसिस में है तो कोई विक्ट्री भी संभव नहीं है because that country कभी भी उसको होल्ड अप कर सकता है। तो ये सेल्फ डिपेंडेंट होना, मेक इन इंडिया होना, और it should be in all sectors, not only in defence. It should be, we should promote it कि यस, और इनफैक्ट हर जवान को, हर व्यक्ति को देश के ये करना चाहिए कि हम अपने देश की यदि स्वदेशी जो बनी हुई चीज़ें हैं उनको इस्तेमाल करें। और ये हमारा इंडिपेंडेंस के टाइम से even when Gandhi ji was like Swadeshi movement चलाया था तो उनका बेसिकली यही था, हाउ अंग्रेज हमारे ऊपर कैसे राज कर पाए, because यहाँ से सस्ता माल खरीदते थे, कच्चा माल खरीदते थे और वहाँ से महंगा बाहर से आता था। तो जब मूवमेंट चला है कि हम अपना, चाहे अपना छोटा है, अच्छा है, बुरा है, जैसा भी सामान है, we will use it our own stuff instead of buying from other countries और importing from other countries.
ji ji जी।
तो यदि हम सेल्फ डिपेंडेंट होंगे then only we can rise, otherwise it will be very difficult for us to rise.
आत्मनिर्भर भारत डिफेंस सेक्टर में सोढ़ी सर कितना बड़ा इम्पेटस दे रहा है भारत को, जब हम एक विश्व गुरु की बात कर रहे हैं, 2047 की बात कर रहे हैं और डिफेंस सेक्टर के एवोल्यूशन की बात कर रहे हैं आज़ादी से अब तक की।
श्रीमती स्मृति जी, जब मैं दिसंबर 1991 में कमीशन हुआ एज एन ऑफिसर भारतीय सेना में, और मैं अपनी रेजिमेंट में गया तो मैंने वहां देखा कि जितने हथियार थे, जितना डिफेंस इक्विपमेंट था, सारा विदेशों में बना हुआ था। तब मेरे जहन में एक सवाल था कि हम अपने हथियार अपने देश में क्यों नहीं बनाते हैं। सब कुछ बदला हमारे देश में जब 10 साल पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहली बार भारत के प्रधानमंत्री बने और उन्होंने आत्मनिर्भर भारत और मेक इन इंडिया का नारा दिया। और ये नारे इतने सफल हुए कि जहां पे हम 2014 से पहले हथियारों को इंपोर्ट करते थे, वहां अब हमने लास्ट फाइनेंशियल ईयर में 21,000 करोड़ के हथियार एक्सपोर्ट किए हैं।
जी।
अपने लिए तो बनाए हैं हमने, 21,000 करोड़ के हथियार एक्सपोर्ट किए हैं। हम दुनिया में अब 23वें नंबर देश पे हैं जो हथियार बना के एक्सपोर्ट करते हैं, और हम 85 देशों को आर्म्स एक्सपोर्ट करते हैं। तो एक दशक में देखिए स्मृति जी कितना फर्क आया आत्मनिर्भर भारत और make in India defence sector में कितना सफल हुआ। जहां तक बात है कि आ, किसी भी देश के लिए अगर उस देश ने सक्षम और सार्थक होना है अपनी सैनिक शक्ति में, तो मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स जिसे कहते हैं, जिसके तहत आत्मनिर्भर भारत मेक इन इंडिया आता है, वो जब तक एक, एक बहुत सफल नहीं होगा तब तक वो देश कभी भी अंतर्राष्ट्रीय तौर पे एक सैनिक शक्ति नहीं बन सकता है। हम अमेरिका का केस लें, रूस का लें, चीन का लें, इन सारे देशों में जो मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है वो बहुत ही सक्षम है, सार्थक है, और इसकी पहल हमने 10 साल पहले की और हम का, काफी सफल हैं इस चीज में। भारत दो में विकसित देश जरूर बनेगा और उसमें हमारी जो ये डिफेंस की जो आत्मनिर्भर भारत और मेक इन इंडिया है वो भी बहुत तरक्की करेगा और तब हम पूरी तरह से दो में एक विकसित देश बनेंगे। तो मैं ये कहना चाहूंगा कि जो आत्मनिर्भर भारत और make in India defence sector में है वो बहुत जरूरी था और ये बहुत अच्छे रास्ते पे चल रहा है और ये काफी सफल हुआ है एक शॉर्ट टाइम में। मैं ही नहीं, दुनिया का तकरीबन हर देश चकाचौंध हो गया है कि सिर्फ एक दशक में हमने कितनी तरक्की की है और ये वाकई में बहुत मानी और सलाम वाली बात है कि 10 साल पहले हम कहां थे और 10 साल के बाद हम कहां हैं इस सेक्टर में।